हेलो एवरीवन, मैं हूं Aditi और स्वागत है आपका एक नए वीडियो में। इस वीडियो में हम सीखेंगे तीन बहुत ही यूजफुल advanced english structures. तो चलिए शुरू करते हैं। पहला स्ट्रक्चर है कितनी दूर का, जिसको English में बोलने के लिए how far का यूज़ होता है। इसका रूल देखिए, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले how far आता है, इसके बाद is, was या will be, इन तीनों में से कोई एक हेल्पिंग वर्ब आती है सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग। प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस है तो इज आता है, पास्ट टेंस का सेंटेंस है तो वॉज आता है, और अगर फ्यूचर टेंस का सेंटेंस है तो will be आता है। इसके बाद नाउन आता है, जिसमें हम उस चीज़ को मेंशन करते हैं जिसके कितनी दूर होने के बारे में हम अपने सेंटेंस में पूछ रहे हैं, और लास्ट में क्वेश्चन मार्क आता है। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखिए इस पर बेस्ड, जिससे आपको इसका मीनिंग पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तुम्हारा घर कितनी दूर है? How far is your house? How far is your house? यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग करी है how far से, जिसका मतलब है कितनी दूर। इसके बाद सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग ये है प्रेजेंट टेंस का सेंटेंस, इसलिए is helping verb आ गई है, और इसके बाद आया है your house, क्योंकि हमने अपने सेंटेंस में पूछा है कि तुम्हारा घर कितनी दूर है, और हमारा सेंटेंस यहाँ पर कंप्लीट हो गया है। एक और एग्जाम्पल देखिए, उसके घर से उसका स्कूल कितनी दूर है? How far is her school from her house? How far is her school from her house? बस अड्डे से हाईवे कितनी दूर होगा? How far will the highway be from the bus stand? How far will the highway be from the bus stand? ये सेंटेंस है फ्यूचर टेंस में, इसलिए will be helping verb का यूज हुआ है यहाँ पर। उस चौराहे से थिएटर कितनी दूर था? How far was the theatre from that cross road? How far was the theatre from the cross road? ये सेंटेंस है पास्ट टेंस में, इसलिए वॉज हेल्पिंग वर्ब का यूज हुआ है how far के बाद, और क्रॉस रोड का मतलब होता है चौराहा। आज का सेकंड स्ट्रक्चर है किसकी तरफ का, जिसको English में बोलने के लिए हुज साइड ऑन का यूज होता है। ऐसे सेंटेंसेस में हम डायरेक्शन पूछते हैं कि कोई किसकी तरफ है। इसका रूल देखिए, जिसके अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है हुज साइड, इसके बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, जैसे कि is, am, are, was, were, will be, to, does. इसके बाद आता है सब्जेक्ट और लास्ट में आता है ऑन। कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं इस पर बेस्ड। तुम किसकी तरफ हो? Whose side are you on?
Whose side are you on? इस सेंटेंस में देखिए स्टार्टिंग हमने की है हुज साइड से रूल के अकॉर्डिंग, इसके बाद सेंटेंस के टेंस के अकॉर्डिंग और सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आई है आर, इसके बाद सब्जेक्ट आया है यू और लास्ट में आया है ऑन। वो किसकी तरफ थी? Whose side was she on? Whose side was she on? वो किसकी तरफ होगा? Whose side will he be on? Whose side will he be on? वे किसकी तरफ रहना चाहते हैं? Whose side do they want to be on? Whose side do they want to be on? Next और लास्ट स्ट्रक्चर है किस तरफ का, जिसको English में बोलने के लिए विच साइड ऑन का यूज होता है। ऐसे सेंटेंसेस में हम डायरेक्शन पूछते हुए ये पूछते हैं कि कोई किस तरफ है। इसके रूल के अकॉर्डिंग सबसे पहले आता है विच साइड, इसके बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद सब्जेक्ट आता है और लास्ट में आता है ऑन। चलिए कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। उसकी दुकान किस तरफ है? Which side is his shop on? Which side is his shop on? इस सेंटेंस में देखिए स्टार्टिंग करी है विच साइड से, इसके बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आ गई है इज, इसके बाद सब्जेक्ट आया है जो कि इस सेंटेंस में है हिज शॉप और लास्ट में आ गया है ऑन। तुम किस तरफ हो? Which side are you on? Which side are you on? उसका घर किस तरफ था? Which side was her house on? Which side was her house on? मुझे किस तरफ होना चाहिए? Which side should I be on? Which side should I be on? So guys, ये थे आज के तीन स्ट्रक्चर्स। अब इन तीन स्ट्रक्चर्स पर बेस्ड ये तीन सेंटेंसेस हैं, इनको आप ट्रांसलेट कीजिए। बताइए मुझे कि किस वाले सेंटेंस को किस वाले स्ट्रक्चर से बनाया जाएगा। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको रोज़ आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन बिल्कुल टाइम पर मिलेंगे। चलिए अब हम मिलते हैं नेक्स्ट लेसन में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।